Hello students, welcome to Abhipedia. I hope you are all doing good. तो स्टूडेंट्स, आज फिर से एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ हम इस वीडियो में यहाँ पर आ गए हैं। टॉपिक है कि हमारी कंट्री का जो फॉरेक्स रिजर्व है उसमें कमी आ रही है और अब वो पहुँच चुका है 572.7 बिलियन यूएसडी, यूएसडी मतलब डॉलर्स, ठीक है। तो मैं ना इस वीडियो में आपको पूरा समझाने की कोशिश करूंगा फॉरेक्स रिजर्व क्या होता है, इसको क्यों मेंटेन किया जाता है, इसका फ़ायदा नुकसान क्या है। ये जो 572.7 बिलियन डॉलर ये पहुंच गया है, कुछ टाइम पहले तक ये 650 बिलियन डॉलर आ गया था, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा था, उससे थोड़ा कम हुआ है, मतलब अमाउंट ये अभी भी बहुत बड़ी है। अगर आप देखो एक बिलियन डॉलर को अगर हम रुपी में कन्वर्ट करके देखें तो ये रुपीज़ में कुछ 8000 करोड़ बनता है, ठीक है, एक बिलियन डॉलर। तो मतलब 572.7 को अगर आप 8000 करोड़ से मल्टीप्लाई करो तो लाखों करोड़ों में जो अमाउंट आएगी, इतनी अमाउंट का हमारे पास फॉरेक्स रिजर्व आज भी पड़ा है। तो ये पैसा क्या होता है, इसको क्यों रखा जाता है, क्या इसको रुपीज़ में रखते हैं या डॉलर्स में रखते हैं, सब कुछ समझेंगे और ये कम क्यों रहा है इसको भी समझेंगे, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अपनी टॉपिक के डिस्कशन को आगे बढ़ाएं। उससे पहले स्टूडेंट्स मैं आपको यहाँ पर बता दूँ, पिछले साल NABARD Grade A हमने एक बहुत ही अच्छा यहाँ पर रिजल्ट डिलीवर किया था, 40 से ज़्यादा सिलेक्शन थी और इस साल भी हमारा यही प्लान है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़े, हम उनके एक अच्छे से प्रिपरेशन कराएं और इस नाबार्ड के एग्ज़ाम में अच्छा एक रिजल्ट आप सब आप सबके साथ मिलकर एक अच्छा रिजल्ट डिलीवर करें। स्टूडेंट्स, अगर आप लोग देखना चाहते हो कि किस तरह से हम लोग यहाँ पर आपको पढ़ाएंगे, क्या-क्या चीज़ों को कवर किया जाएगा, किस तरह से पूरा सिलेबस आपके सामने रखा जाएगा, तो आप एक 7 डे ट्रायल को ज्वाइन करके देख सकते हो। अगर आपको लगेगा कि हाँ ये कोर्स में जो जो चीज़ें आपको कवर करनी थी सारी इंक्लूडेड है, तो आप इसको 7 डे ट्रायल के बेसिस पे जज करके आगे इसको पूरा ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो ये Complete Course होगा Phase 1 और Phase 2 के लिए, आप इसको बिल्कुल यहाँ पर स्टूडेंट्स ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। वापस आते हैं अपने टॉपिक पे, तो फॉरेक्स रिजर्व में रिसेंटली 7.5 बिलियन डॉलर की कमी आई और ये पिछले कुछ महीनों से लगातार कमी आ रही है और अब हमारा फॉरेक्स रिजर्व 572.7 बिलियन डॉलर्स पे आके रुक गया, ठीक है। तो फॉरेक्स रिजर्व में होता क्या है, सबसे पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि फॉरेक्स रिजर्व के अंदर असल में होता क्या, इंक्लूडेड क्या होता है। ये मैंने बिल्कुल रिसेंट जो डाटा है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की वेबसाइट से लिया है। फॉरेक्स रिजर्व जो होता है इंडिया का, उसमें बेसिकली रुपे रुपी वगैरह नहीं होता, ठीक है। उसमें क्या होता है, उसमें होते हैं फॉरेन करेंसी एसेट्स, मतलब सबसे ज़्यादा तो डॉलर ही होता है, फिर पाउंड होता है, फिर येन होता है, ये सब करेंसीज होती हैं। उसके अलावा क्या होता है, गोल्ड होता है, उसके अलावा एस डी आर होते हैं, स्पेशल ड्राइंग राइट्स, उसके अलावा होता है reserve position in the I M F. ये जो तीसरे नंबर वाला है और चौथे नंबर वाला है, ये तो थोड़ा कम ही होता है, ठीक है, ये दोनों I am F से ही जुड़े हुए होते हैं। सबसे ज़्यादा होता है फॉरेन करेंसी एसेट्स, और फॉरेन करेंसी एसेट्स में हम दुनिया भर की करेंसी रखते हैं, पर उसमें भी सबसे ज़्यादा होती है डॉलर। मतलब आप एक चीज़ कह सकते हो कि हमारा ये जो फॉरेक्स रिजर्व है उसमें सबसे ज़्यादा पड़ा हुआ है यूनाइटेड स्टेट्स का डॉलर। क्यों? क्योंकि डॉलर आज के टाइम पे ट्रेड के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हमने किसी से कच्चा तेल खरीदना है, गोल्ड वगैरह खरीदना है, उसके लिए डॉलर चाहिए। थोड़ा बहुत आपकी कंट्री को इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए भी डॉलर चाहिए, ठीक है। तो ठीक है, चलो अब हम ये समझे कि फॉरेक्स रिजर्व में काफ़ी सारा डॉलर गोल्ड ये सब पड़ा होता है। अब इसमें कमी क्यों आ रही है? कमी इसलिए आ रही है क्योंकि हम ना यहाँ से डॉलर निकाल रहे हैं और उसको और कामों के लिए यूज़ करें, वो हम अभी समझ लेंगे, ठीक है। तो अभी आपको सिर्फ ये समझाया कि फॉरेक्स रिजर्व होता क्या, ठीक है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के रीसेंट डाटा से हमको पता चला कि जो जुलाई पंद्रह को हफ्ता ख़त्म हो रहा था, हमारा फॉरेक्स रिजर्व कम होता होता 572.7 बिलियन डॉलर पे रुक गया, ठीक है। देखो कमी आ रही है, हमको समझ लग रहा है, पर ऐसा होना नहीं चाहिए। हम अपना फॉरेक्स रिजर्व हमेशा ऊपर लेके जाने की कोशिश करते हैं। अभी नीचे आ रहा है क्योंकि सिचुएशन थोड़ी नॉर्मल से अलग चल रही है, ठीक है। तो पिछले 20 महीनों में ये जो आज जहाँ के रुक गया, ये सबसे कम नंबर पे आकर रुका है हमारा फॉरेक्स रिजर्व, ठीक है। ठीक है, आपको एक चीज़ बता दूं कि एक टाइम पे फॉरेक्स रिजर्व 650 बिलियन डॉलर्स के आसपास था और आज ये 570 बिलियन डॉलर के आसपास आके यहाँ पर पहुँच चुका है, ठीक है। अब देखो मैंने आपको बताया फॉरेक्स रिजर्व में चार चीज़ें होती हैं, फॉरेन करेंसी एसेट्स मतलब डॉलर पाउंड ये सब, फिर गोल्ड होता है, फिर एसडीआर होता है और फिर होता है कंट्रीज रिजर्व पोजीशन। अब इन चारों में से क्या कम हो रहा है? मतलब अगर इंडिया का फॉरेक्स रिजर्व कम हो रहा है और वो इन चार चीज़ों से बनता है तो क्या कम हो रहा है? क्या गोल्ड कम हो रहा है? नहीं, गोल्ड भी कम नहीं हो रहा है, एसडीआर में भी ज़्यादा फर्क नहीं पड़ रहा, ना ही कंट्री की रिजर्व पोजीशन। फ़र्क पड़ रहा है ये फॉरेन करेंसी एसेट में, और इसमें भी जो डॉलर है, डॉलर हम लोग यहाँ से निकाल के यूज़ कर रहे हैं, इसलिए इंडिया का जो फॉरेक्स रिजर्व है उसमें थोड़ी सी यहाँ पर कमी देखी जा रही है। पर जो आरबीआई के गवर्नर वो कह रहे हैं कि बिल्कुल हमको ये चीज़ समझ में लगती है कि फॉरेक्स रिजर्व में थोड़ी कमी आ रही है, पर अभी भी हम लोग बहुत सफिशिएंट फॉरेक्स रिजर्व, बिल्कुल सही बात है उनकी। जब एक बिलियन डॉलर आठ हज़ार करोड़ होता है और ये फाइव सेवेंटी टू पॉइंट कुछ बिलियन डॉलर अभी बचा, तो मतलब अभी भी हम लोग हैं काफ़ी कंफर्टेबल। ठीक है, अगर आपको कंपेयर कंपैरिजन के लिए बताऊँ, जैसे श्रीलंका का फॉरेक्स रिजर्व तो चलो अब ऑलमोस्ट जीरो ही हो चुका है, पाकिस्तान का भी साढ़े सात से लेके आठ बस इतना ही बिलियन डॉलर के फॉरेक्स रिजर्व पे होता है। तो मतलब ठीक है, इंडिया अभी भी हम कहेंगे कि बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग फॉरेक्स रिजर्व पर है, पर इसमें कमी क्यों हो रही है? मेजरली कमी के लिए रीजंस क्या है? देखो कमी के लिए रीज़न आपको अभी समझा देता हूँ। इंडिया में रुपी के मुकाबले डॉलर ऊपर ही जाता जा रहा है। क्यों डॉलर ऊपर जा रहा है रुपी के मुकाबले? देखो डॉलर की ना डिमांड सप्लाई हिल गई है इंडिया में। डॉलर की इंडिया में बहुत अच्छी डिमांड होती है पर सप्लाई नहीं हो पा रही। क्यों? डॉलर की सप्लाई होती थी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से, पर यूएसए ने अपने यहाँ पर लोन महंगे कर दिए। अब वहाँ लोन महंगे हो गए तो लोग वहाँ से लोन यूएसए के बैंकों से लोन नहीं ले रहे। पहले वहाँ से लोग लोन लेते थे और उसको इंडिया में इन्वेस्ट करते थे, तो डॉलर की डिमांड सप्लाई ठीक थी। पर अभी यूएसए से सप्लाई हो ही नहीं रही, वो इंडिया में सप्लाई आ ही नहीं रही। इस वजह से अगर किसी चीज़ की डिमांड ज़्यादा है और उसकी सप्लाई इतनी नहीं हो पा रही तो उसकी वैल्यू ज़्यादा होनी होनी है। इस वजह से जो डॉलर इंडिया में वैल्यूएबल होता है, इसको कुछ हद तक ठीक करने के लिए आरबीआई ने सोचा कि जो सप्लाई में कमी है इसको हम बढ़ा देते हैं। कैसे बढ़ाएंगे?
हम जो यूएसए से सप्लाई आनी थी उसकी जगह अपने फॉरेक्स रिजर्व से सप्लाई करनी शुरू कर देते हैं। तो वो कुछ हद तक डिमांड सप्लाई को स्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि डॉलर के मुकाबले जो रुपी है, ठीक है, वो इतना ज़्यादा नीचे ना गिरता रहे। तो एक ये बड़ा, बहुत बड़ा रीज़न है जिसकी वजह से हम आप कह सकते हो कि यहाँ पर थोड़ी सी कमी आ रही है हमारे फॉरेक्स रिजर्व के अंदर। और यहाँ पर क्या हो सकता है, और एक ये रीज़न हो सकता है, देखो आ, दुनिया में क्रूड ऑयल या फिर कहें दुनिया में बहुत सारी चीज़ें कॉस्टली हो रही हैं, ठीक है, ठीक है, चलो कॉस्टली हो रही है। जैसे मान लो हमको पिछले साल सौ लीटर कच्चा तेल चाहिए था, क्रूड ऑयल। अब वैसे तो इस साल थोड़ा ज़्यादा चाहिए होगा, पर चलो हम मानते हैं इस साल भी हमको सौ लीटर ही चाहिए, ठीक है, वैसे तो हर साल थोड़ी बढ़ जाती है, पर चलो मान लो इतना ही चाहिए। पिछले साल यही क्रूड ऑयल हमको मिल गया था कुछ कह लो फिफ्टी या सिक्सटी डॉलर, ठीक है, सिक्सटी डॉलर पर बैरल के आसपास। इस साल ये हो गया है कुछ नाइन्टी या हंड्रेड डॉलर पर बैरल, समझ रहे हो? उतनी अमाउंट के लिए अब ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ेगा, ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है जिसकी वजह से हमारा जो जो डॉलर्स है उसमें जल्दी यहाँ पर कमी आ रही है, ठीक है। तो आई होप आप यहाँ पर कुछ मेजर मेजर रीज़न समझे कि हो क्या रहा है, दिक्कत क्या हो रही है, ठीक है। और यहाँ पर थोड़ा सा देख लेते हैं, और यहाँ पर तो ये तो मैंने आपको समझा ही दिया। अब ना एंड में ना मैं आपको आज एक चीज़ समझाता हूँ, शायद आपने ना इस बारे में पहले भी कभी पढ़ा होगा, पर मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ। इसको बोलते हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट। देखो इंडिया के साथ वर्ल्ड, दुनिया का क्या लेना देना है पैसे के टर्म में, ठीक है, इसको लिख देते हैं कैश की टर्म में, चलो कैश भी नहीं लिखते वैसे। इंडिया और वर्ल्ड के बीच में जो ट्रांजैक्शंस होती है, ठीक है, इसमें बहुत सारी करेंसीज बहुत कुछ आ सकता है, उसको हम बैलेंस ऑफ पेमेंट से समझ सकते हैं। देखो मैं आपको बताता हूँ, इंडिया में ना जो पैसा आता है या जाता है वो बेसिकली दो तरह के अकाउंट से आता जाता है। एक तो होता है कैपिटल अकाउंट, एक होता है करंट अकाउंट। कैपिटल अकाउंट में क्या होता है, जैसे इंडिया में कोई इन्वेस्टमेंट आई, इंडिया से कोई इन्वेस्टमेंट गई, इंडिया ने कुछ पैसा उधार लिया, इंडिया ने किसी को पैसा उधार दिया, ठीक है, तो ये बेसिकली होता है कैपिटल अकाउंट। करंट अकाउंट में हम ट्रेड वगैरह की बात करते हैं, पहले कैपिटल की बात करते हैं। देखो इंडिया में ना इन्वेस्टमेंट ज़्यादा आती है, इंडिया से इन्वेस्टमेंट बाहर कम ही जाती है। इंडिया बाहर से इतना लोन नहीं लेता, ठीक है, तो बाहर से जो हम लोन है वो कम लेते हैं, पर हम बाहर लोन ज़्यादा देते हैं। मतलब इस कैपिटल अकाउंट में हम फ़ायदे में हैं, हमारे यहाँ पर ज़्यादा पैसा आता है और हम लोन वगैरह भी कम लेते हैं, हम उल्टा लोन आगे दे देते हैं, तो हमको हर तरह से फ़ायदा ही होता है। पर बात करें इस करंट अकाउंट की, यहाँ पर थोड़ी दिक्कत वाली बात है। क्या दिक्कत वाली बात है, देखो जब हम बात करते हैं गुड्स के ट्रेड की, सर्विसेज की ट्रेड, इसमें क्या हो रहा है, हम ना दुनिया से ज़्यादा मंगवा लेते हैं, मतलब हमारे इम्पोर्ट्स ज़्यादा होते हैं, पर दुनिया को ना एक्सपोर्ट बेचते हम थोड़ा कम है। तो जब हम दुनिया से मंगवाते हैं कुछ सामान तो पेमेंट करनी पड़ती है उसके लिए, तो हम डॉलर की पेमेंट करते हैं, तो अगर हम मंगवाएंगे ज़्यादा डॉलर बाहर चला जाएगा।
जब हम दुनिया को बेचते, एक्सपोर्ट करते, तब भी हमको डॉलर ही वापस मिलता है, ठीक है। जब हम कुछ बेचते हैं हमको कमाने को मिलता है, पर क्योंकि बेचते कम है तो डॉलर कमाया कम जाता है, खर्चा ज़्यादा जाता है, इसकी वजह से हमको यहाँ थोड़ा सा नुकसान होता है। तो ये थोड़ा सा मैंने सोचा आपको समझा दूँ। कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट दो तरह के होते हैं, यहाँ पर हम फ़ायदे में, यहाँ पर हम नुकसान में। तो जितना ज़्यादा हम दुनिया से इंपोर्ट ज़्यादा करते रहेंगे, एक्सपोर्ट कम करेंगे, हमको डॉलर का नुकसान होगा। ये भी एक रीज़न है जिसकी वजह से हमारे फॉरेक्स रिजर्व पे इस टाइम पे प्रेशर है। तो I hope students आज जो ये टॉपिक था आप इसको अच्छे से समझे, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे मैं आपको ठीक से समझा पाया। अगर स्टूडेंट्स आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, इसको शेयर कर सकते हो। हम मिलते रहेंगे ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस के अंदर। तब तक के लिए thank you for watching and have a very successful day. मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you students.